आप जाइए ना अंदर, अंदर जाइए,
माइक नीचे कर लीजिए भैया।
देखिए, आज हमने
जाइए ना अंदर।
चलिए हो गया,
वोट डालने का काम किया और सभी लोगों से हम अपील करते हैं कि अपने मत का प्रयोग करें, घर से आप निकलें, मतदान केंद्र पे जाएं और अपना वोट देने का काम करें और bihar के विकास के लिए एक अच्छी सकारात्मक सरकार बनाने का पहल करने का काम करें।
नहीं, ये बताइए तेजस्वी, आप भी चुनाव लड़ रहे हैं, तो पहली बार आपका मेडन election है। You are locked in a very tough battle. How do you see yourself positioned in the election?
I don't think so there is a battle. Now just the formality is just left over there. Or it's actually in my constituency, BJP didn't got any of the candidates against me.
Tejaswi ji इधर Camera की तरफ देखकर बोलिए।
Not a perfect candidate. So they have taken a JDU's MLA for the last time and they have taken it them. So in raghopur शुरू से ही वहाँ बीजेपी ने ना तो चुनाव लड़ने का काम किया ना कुछ है। आज हमारा गठबंधन है और हमें पूरा भरोसा है, सिर्फ अपने क्षेत्र को लेकर के नहीं, पूरे bihar में जितने भी जगह से हम लोग जिस हिसाब का पहला दो फेज का पोलिंग हुआ, हम लोग काफी अपर हैंड में है। और जिस हिसाब से और जिस तरह से प्रधानमंत्री और उनके नेताओं के जिस तरह के अनर्गल बयान आ रहे हैं, जिस हिसाब से उन्होंने गरिमा को गिराने का काम किया, जिस हिसाब का पर्सनल अटैक करने का काम किया है, इंडिविजुअली टारगेट करने का काम किया है, तो जो डेवलपमेंट का जो एजेंडा था उससे डाइल्यूट कर करके अब देख रहे कि भाई अब कुछ बचा नहीं।
प्रधानमंत्री ने आपको
सारी चीजें उन लोगों ने प्रयोग करने का काम किया, मगर हर चीज में वो विफल हो गए। और जिस हिसाब की जो बयानबाजी चल रही है भाजपा के नेताओं द्वारा, जो स्तर जो गिरता जा रहा है, हम इसकी निंदा करना चाहते हैं। हमें खासतौर पे ये उम्मीद नहीं था प्रधानमंत्री जी से और bihar के जो सुशील मोदी जी ने जो बीजेपी का कार्यभार संभाला, इतने सभ्य आदमी हम मानते थे, मगर इस चुनाव में जो इस तरह से बयानबाजी उन लोगों ने करने का काम किया, सुशील मोदी जी का तो लगता था कि गिरिराज सिंह जी से कंपटीशन चल रहा है कि कौन कितना उल्टा बोल सकता है हमारे खिलाफ, हमारे पार्टी के खिलाफ, हमारे परिवार के खिलाफ। तो ये सारी चीजें देख के ठीक है, हमने आपको पता होगा कि कुछ दिन पहले हमने परिवारवाद को लेकर के प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था, बीजेपी और बीजेपी के अलायंसों का सबका हमने लिस्ट जारी करने का काम किया था। प्रधानमंत्री जी अगर किसी के बेटा बेटी के बारे में अगर सेट करने जैसी शब्द का प्रयोग करते हैं, तो हम पूछना चाहते हैं प्रधानमंत्री जी और बीजेपी के नेताओं से कि जो जितने नेता बीजेपी और उनके अलायंस के जो हैं, उन लोगों को किसने सेट करने का काम किया? बाप बेटी को आप गाली देते थे, आप उनके साथ सरकार बना रहे हैं। महाराष्ट्र में shiv sena है, वहां परिवारवाद नहीं नजर आया। अकाली दल में उनकी बहू है, तो उनको आपने मंत्री बना करके सेट करने का काम किया। यहाँ आपने सीपी ठाकुर के बेटे को क्यों टिकट देने का काम किया? कीर्ति झा आजाद को किसने सेट करने का काम किया? नीतीश मिश्रा जी को किसने सेट करने का काम किया? तो ये जो सवाल है, ये दोहरी नीति जो है, इस पे क्यों नहीं प्रधानमंत्री जी बोलने का काम करते हैं? ऐसा लग रहा है कि बस लालू जी के परिवार से इनकी लड़ाई है। अरे लड़ाई गरीबी से होनी चाहिए, bihar के विकास के लिए होना चाहिए। आप हम लोगों का योगदान क्या है? हम लोग तो चाहते समाज का सेवा करें, गरीबी से लड़ाई लड़ने का काम करें। हमने क्या काम किया? कोई बुरा काम किया? अगर हम युवाओं को जोड़ने का काम करते हैं तो ये सारी चीजें हैं। तो सब लोग मिलजुल करके एक अच्छी राजनीति करें, एक पॉजिटिव राजनीति करें, जिससे bihar का भविष्य उज्जवल हो। ये हमारी कोशिश है।
Thank you sir, thank you.